Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि हमने पढ़ा था, हाँ, उसके बाद का हमने चैप्टर स्टार्ट, उसके बाद के टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे कि प्रारंभिक जीवन के रूपों की उत्पत्ति की रूपरेखा, यानी outline of the earliest life life forms. तो उसमें हमने सबसे पहले पढ़ना है पादप जगत के बारे में, यानी कि प्लांट्स किंगडम के बारे में हम यहाँ पर पहले अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद एनिमल किंगडम में जाएँगे। तो पहले प्लांट किंगडम में हमारे पास क्या है, नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स, और इसके तीन प्रकार के, इस समूह के तीन प्रकार के पौधे होते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख रखा है थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और उसके बाद आता है आपका टेरिडोफाइटा, ठीक है। तो ये जो तीन प्रकार के जो पौधे होते हैं ये क्या क्या है। थैलोफाइटा क्या होता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि थैलोफाइटा मीन्स होता है, इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट कर देंगे इस थैलोफाइटा शब्द को, तो उसका होता है थैलस मीन्स होता है अनडिफ्रेंशिएटेड और फाइटन मीन्स होता है प्लांट। थैलोफाइटा का मतलब तो समझ में आ गया, जो प्लांट्स को डिवीजन जिसका नहीं हो सकता है। तो it is division of plant in which the plants do not have well differentiated, well differentiated नहीं होता है इसका बॉडी डिजाइन, और the body design is simple, इसका बॉडी डिजाइन बहुत सिंपल होता है, ऑफन कॉल्ड थैलस, जिसको थैलस भी कहा जाता है। They are unicellular and non jacketed, ठीक है, ये यूनिसेलुलर होते हैं और नॉन जैकेटेड होते हैं। इसमें आता है, इसमें क्लोरोफिल, क्लोरोफिल विहीन कवक यानी कि फंगी आते हैं एवं क्लोरोफिल युक्त हरे शैवाल भी आते हैं। ये सरलतम पौधे होते हैं जैसे कि कहा है हमने, और जिनका शरीर तना, जड़ तना और पत्ती में विभक्त नहीं होता है, तो ये नॉन वेल डिफ्रेंशिएटेड नहीं होता है। इसके नाम से ही हम जान जाएँगे कि ये वेल डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते। एग्जाम्पल में हम क्या लिख सकते हैं, इसमें हम लोग एग्जाम्पल में लिख सकते हैं अलगी, ठीक है, एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं अलगी, ठीक है, और फंगी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल ये हुआ। उसके बाद आते हैं हम लोग ब्रायो, ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा क्या है वो देखते हैं। उसके बाद हम लोग आते हैं ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा क्या होता है, ब्रायोफाइटा धीरे धीरे जटिल बहुकोशिकीय पौधे, बहुकोशिकीय पौधे होते हैं। जैसे मॉस का विकास हुआ, तो मॉस का विकास हुआ, इसमें क्या है कि इनमें क्लोरोफिल होता है और जड़ के समान रचनाएं राइजोइड्स पाई जाती हैं। हरी पत्तियां, जैसे हरी पत्तियां भी रचनाएं होती है और इनके पतले तने के चारों ओर उपस्थित होता है। जैसे कि यहाँ नाम से ही पता चल रहा है, ब्रायोन मीन्स होता है मॉस और फाइटन मीन्स होता है प्लांट। तो bryophyta is a division of non vascular plants having an embryo. Embryo भी होता है स्टेज इन देयर लाइफ, इनके embryo stage in their life होता है। एग्जाम्पल्स में हम मॉस लिख सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद हम टेरिडोफाइटा में, टेरिडोफाइटा क्या होता है, जैसे कि नाम से पता चल रहा है, टेरिस मीन्स होता है फर्न, फाइटन मीन्स होता है प्लांट। तो it is a division of seedless vascular plants which are commonly called vascular cryptogams और it is a sporophyte होता है और डिफ्रेंशिएटेड इनटू स्टीम में डिफ्रेंशिएट होता है, लीव्स में और रूट्स में डिफ्रेंशिएटेड होता है। इसका एग्जाम्पल हम लोग फर्न लिख सकते हैं। तो टेरिडोफाइटा इस समूह के पौधों के शरीर तीन भागों में स्पष्ट विभक्त रहता है, जड़, तना और पत्ता में विभक्त रहता है। इनमें शाखाएं भी होती हैं, लेकिन इसमें सीडलेस जैसे बताया गया है, इसमें पुष्प नहीं होते हैं। उदाहरण के तौर पे हम लोग इसको फर्न लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं पुष्पीय पौधे। पुष्पीय पौधे क्या है, जैसे कि होता है फ्लावरिंग प्लांट्स, तो अपुष्पीय पौधों के बाद पुष्पीय पौधों का विकास हुआ। इसको दो भागों में बांटा गया, एक है जिम्नोस्पर्म और होता है और एजिनोस्पर्म्स। तो उन दोनों के बारे में भी यहाँ पर देख लेते हैं।
तो जिम्नोस्पर्म क्या होता है? जिम्नोस्पर्म होता है it is the sub division of seed plant in which the seeds are naked. जो सब डिवीजन प्लांट्स होते हैं और जो सीड्स उनके प्लांट्स में सीड्स होते हैं वो भी नेकेड होते हैं, नंगे होते हैं, ठीक है। प्लांट्स आर एवरग्रीन होते हैं, वो हमेशा हरे होते हैं और वुडी होते हैं और पेरिनियल होते हैं, ठीक है। तो they are they are trees हो सकते हैं, श्रब हो सकते हैं। इसका एग्जाम्पल हमने पाइनस देखे, पाइन का पौधा देखा होगा, पाइन का, तो पाइन का जो पेड़ होता है वो जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल है। उसके बाद आता है क्या कि अजिनो एजिनोस्पर्म क्या होता है, तो it is the sub division of seed plant in which the seeds are produced inside fruits. Fruits के भीतर जो होता है वो सीड्स रहता है। और angiosperms have divided into two classes. Two classes में इसको डिवाइड किया गया है। फर्स्ट क्या है, मोनोसाइक मोनोकोटाइडोनस और दूसरा है डाइकोटाइडोनस। तो जो मोनोकोटाइडोनस है उसका एग्जाम्पल मक्का हो सकता है, राइस हो सकता है, और इसका है एग्जाम्पल मैंगो और पीस भी हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में भी अच्छे से समझ लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा है कि जिम्नोस्पर्म या फल विहीन पौधे, जिसको हम लोग फल विहीन पौधे कहते हैं, इस समूह के पुष्पीय पौधों का जो शरीर होता है वो जड़, तना और पत्तों में बटा होता है, किंतु फल नहीं होता है। इनके बीज क्या होते हैं, नंगे होते हैं, जैसे कि पाइन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है, पाइन दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आता है कि एजिम्नोस्पर्म क्या होता है। तो एजिम्नोस्पर्म या फल वाले पौधे, जो पुष्पीय पौधे होते हैं जिनके बीज और फल के अंदर स्थित होते हैं, और ये दो प्रकार के होते हैं, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री, ठीक है। एक बीजपत्री में जैसे एग्जाम्पल में आता है मक्का, गेहूं, धान, और द्विबीजपत्री में बरगद, आम, पीपल, मटर, नीम इत्यादि आ, आ सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद हम लोग आते हैं कि इस तरह से gradual evolution in animal animal kingdom में किस तरह से विकास हुआ। सबसे पहले जो विकास हुआ वो किस तरह से विकास हुआ, ठीक है। तो जो सबसे पहले जो विकास हुआ, जैसे हमने पहले पढ़ा क्या कि प्रोटोजोआ एक कोशिकीय प्राणी का विकास हुआ। प्रोटोजोआ यानी यूनिसेलुलर एनिमल जो विकास में आया सबसे पहले, एक कोशिकीय प्राणी की उत्पत्ति उनके पूर्वज परपोषी एक कोशिका से हुई है, ठीक है, जैसे कि अमीबा या यूग्लीना, ठीक है, ये एग्जाम्पल है। उसके बाद आता है पोरीफेरा। पोरीफेरा क्या है? पोरीफेरा है एक कोशिकीय प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ से बहुकोशिकीय प्राणी की उत्पत्ति हुई, यानी एक कोशिकीय प्रोटोजोआ से बहुत कोशिकीय, मैंने उसके शरीर में बहुत कोशिकीय, हम लोग क्या है बहुकोशिकीय है ना, तो प्राणी की उत्पत्ति हुई जिन जिनमें सुसंगठित ऊतक तंत्र का अभाव था, लेकिन उनमें टिश्यूज का अभाव था। यह प्रथम बहुकोशिकीय प्राणी समूह था, जैसे कि स्पंज, एग्जाम्पल में है स्पंज, ठीक है। उसके बाद आता है निडेरिया। निडेरिया क्या है? निडेरिया समूह के प्राणियों का शरीर दो सतहों में बटा हुआ है, दो लेयर वाले, इन टू लेयर्ड बॉडी वॉल, लेकिन वास्तविक जो देह गुहा का जो अभाव था, अभाव होता था, ठीक है। जैसे कि हाइड्रा, हाइड्रा देखा देखा होंगे आप लोगों ने, या जेलीफिश, ये सब क्या है, निडेरिया में आते हैं, ठीक है। उसके बाद आया प्लेटी सॉरी प्लेटी हेमिन्थिस, जिसका शरीर, इसका शरीर मुलायम होता था, चपटा होता था और खंड रहित होता था और विदाउट बॉडी कैविटी का होता था। इसमें क्या है कि आहार नाल का केवल एक मुंह खुला रहता था, जैसे लीवर फ्लूक हुआ, फीता कृमि हुआ, फीता कृमि टेपवर्म जिसको कहा जाता है। बाद में ये नेमिटोडा, जैसे कि बाद में ये ऐसे बने, एस्केरिस हुआ, एनेलिडा हुआ, जैसे कि एनेलिडा में केंचुआ, जोंक, लीचेस, इस तरह से होता गया, ठीक है। उसके बाद आता है हम लोग आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा समूह में हम क्या होता है कि जो उनकी जो लेग्स होते हैं वो ज्वाइंट लिम्स में होती हैं, इसीलिए इसको आर्थ्रोपोडा कहा जाता है, ठीक है। और उनकी जो उपत्वचा होती है वो काइटिन की बनी होती है। और जैसे कि केकड़ा, केकड़ा देखे होंगे आप लोग, मक्खी, ये सबको आर्थ्रोपोडा के नाम से जाना गया, हाउस फ्लाई जिसको कहा जाता है। क्यों होता है आर्थ्रोपोडा, इसको इसलिए कहा गया है क्योंकि इसकी जो पैर होते हैं वो संधि युक्त होते हैं, ज्वाइंट्स लिम्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद आया हमारा मोलास्का। इनका शरीर मुलायम खंड रहित होता है, यानी इसमें कोई भी पार्ट्स नहीं, मतलब इस तरह से खंड खंड नहीं बना होता है, जैसे कि खंड रहित आपने देखा होगा, ऐसे ऐसे नहीं बना रहेगा, ठीक है। उसके बाद आ, कठोर कैल्शियम के बने आवरण के अंदर सुरक्षित एवं प्रचलन के लिए मांसल पैर होता था। तो आप लोग सभी देखे होंगे, स्नेल देखे हैं, सीपी देखे हैं, ऑक्टोपस, इस तरह का इसका एग्जाम्पल हम लोग दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आया इकाइनो, इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। इस तरह का जो प्राणी था उसका समुद्री प्राणी, प्राणी समुद्री था और उपत्वचा जो था वो खुरदुरी थी और क्या था, स्पाइनी सरफेस था, यानी कंटक युक्त था, बहुत ज़्यादा स्पाइन उसमें निकले होते थे। और इनमें प्रचलन ट्यूब फीट यानी ट्यूब फीट द्वारा होता था। ये ट्यूब फीट के द्वारा ये लोग चलते थे, यानी उनका जो मोमेंट मोशन होता था, सॉरी मोशन होता था वो ट्यूब फीट के द्वारा होता था। जैसे कि तारा, तारा फिश, तारा फिश यानी स्टार, स्टार फिश जिसको कहा जाता है, उसको, उसका ये एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप हर एक का आप एक एक एग्जाम्पल याद करिएगा ताकि आपको और अच्छे से याद होगा। जैसे मोलास्का का एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, स्नेल लिख सकते हैं, सीपी लिख सकते हैं, उसी तरह से ऑक्टोपस लिख सकते हैं। यहाँ पर है इसका एग्जाम्पल आप वो स्टारफिश लिख सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे एग्जाम्पल्स आते जाएंगे ना हमें और अच्छे से याद होता जाएगा। एग्जाम्पल्स के जरिए हम क्या करेंगे कि उस चीज़ के बारे में हम विशेषता लिखते जाएंगे, वो कैसे हैं, क्या है और किस तरह के प्राणी हैं। थोड़ा सा और ध्यान देना होगा जिससे याद हो जाए, ठीक है। उसके बाद आया हमारे पास कार्डेटा संघ के प्राणी हैं। कार्डेटा में क्या आता है कि इनमें नोटोकार्ड पाया जाता था। जैसे कि नोटोकार्ड में मेरुदंड प्राणी यानी वर्टिब्रेट्स जिनका मेरुदंड होता था, हाँ, मेरुदंड होता है, और वर्टिब्रेट्स जिसको कहा जाता है। इस समूह के सर, सर्वप्रथम जो स्टार्टिंग था, सबसे पहले साइक्लोस्टोम, साइक्लोस्टोम स्टोम्स, हाँ साइक्लोस्टोम की उत्पत्ति हुई और पृथ्वी पर प्रथम जो मेरुदंड समूह का, पृथ्वी पर सर्वप्रथम मेरुदंड प्राणी इस समूह के थे, इसी समूह के थे, इसलिए इसका नाम जो लिखा गया है, यदि पूछा जाए तो किस समूह के थे तो इसका नाम हम लोग ये लिख सकते हैं साइक्लोस्टोम, ठीक है। इनमें क्या था, इनमें जबड़ा नहीं था, हमारे तो जबड़े होते हैं। उसके बाद आया फिशेस। फिशेस क्या हुआ कि ये उच्च मेरुदंडी के रूप में सर्वप्रथम जबड़ा युक्त मछलियों की उत्पत्ति हुई। देखिए हमारा जो कर्म विकास है वो किस तरह से बढ़ते चला जा रहा है, इस तरह से हमारा कर्म विकास हुआ, यानी एवोल्यूशन हुआ हमारे, किस तरह पृथ्वी पर सबसे पहले जीव कैसे आए, कैसे उनका विकास होता चला गया, बाद में हम लोग आए। उसके बाद आया उभयचर प्राणी यानी जिसको एम एम्फीबिया कहा जाता है। एम्फीबिया मतलब ये पानी और सरफेस दोनों पे रह सकते हैं, ठीक है। जल और स्थल दोनों जगह पर इनका जीवन यापन करने के लिए अनुकूलित होता है। तो इस तरह के प्राणी हमारे, हम तो देखते ही हैं मेंढक जिसको कहते हैं फ्रॉग, वो इसी में आता है, उभयचर प्राणी है, वो पानी में भी रख सक, रह सकता है और धरती पे भी रह सकता है, सरफेस पे भी रह सकता है। तो इस तरह के प्राणी हुए। इसमें सभी सभी स्थलीय प्राणी सरीसृप हुआ, पक्षी हुआ और स्तनपायी प्राणियों की यहीं से उत्पत्ति हुई, ठीक है।
उसके बाद आते हैं हम लोग एवोल्यूशन किसको कहा जाता है। एवोल्यूशन का अर्थ होता है कि एक अवस्था से दूसरी दूसरी विकसित तथा अनुकूलित अवस्था में क्रमिक परिवर्तन, यानी कि एक अवस्था से धीरे धीरे जैसे पहले क्या बना, फिर उसके बाद उनकी कैसे वो आगे की तरफ बढ़े, कैसे, जैसे कि हम पहले क्या थे, हम पहले थे आ, हमारा जो उत्पत्ति हुआ था हम लोग एप्स के रूप में थे, उसके बाद धीरे धीरे हमारा जो धीरे धीरे हमारा एवोल्यूशन होता गया। और पहले के जैसे आप लोगों को देखेंगे, आपने ध्यान दिया होगा कि बहुत सारे लोगों का क्या था, पहले कान में बाल होते थे और जगह जगह पर आँखों के इस तरह से जहाँ आँखें खुलती हैं लास्ट टाइम कोने साइड में वहाँ पर मांसल था, मतलब वहाँ पतली सी झिल्ली पाई जाती थी। और भी है जैसे कि बहुत सारे ऐसे होते थे जहाँ पर धीरे धीरे उनका लोप होता चला गया, ठीक है। तो हमारा क्या हुआ, धीरे धीरे हम लोग आगे आगे की तरफ बढ़ते चले गए। तो हमारा जो अभी भी है वो हमारा पहले शरीर में बहुत बाल होते थे, अब धीरे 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 बाल कम होते चले गए। तो इस तरह से क्या हुआ, धीरे धीरे क्रम विकास हुआ। तो एक अवस्था से अनुकूलित अवस्था में क्रमिक परिवर्तन को ही एवोल्यूशन कहा जाता है। सजीवों के लक्षणों में धीमी, लेकिन इसकी प्रक्रिया क्या होती है, ये बहुत धीमी गति से होती है, स्लो है। धीमी, क्रमिक और निश्चित परिवर्तन जो समय के साथ संततियों में स्थानांतरित होता रहे उसे कार्मिक कार्बनिक क्रम विकास यानी ऑर्गेनिक एवोल्यूशन कहा जाता है, ठीक है। तो हम लोग इसको ऐसे, तो एवोल्यूशन को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि evolution is the biological change of species over a span of time. Biological changes है किसी भी स्पीसीज का। The process of evolution keeps a species alive, उसको जीवित रखने के लिए होता है, and thriving and allows organism to successfully pass down their genes. वो लोग अपने जीन्स को किस तरह से सक्सेसफुली पास करते जाते हैं क्रम विकास के रूप में, उसी को ही एवोल्यूशन कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं, तो उसके बाद आया हम लोग जीन म्यूटेशन किसको कहा जाता है, ठीक है। जीवधारियों के लक्षणों में अचानक जो हेरिटेबल परिवर्तन होता है उसको म्यूटेशन कहा जाता है। जैसे उनके अचानक उनके लक्षणों में क्या होता है कि हेरिटेबल परिवर्तन होता है, जैसे कि किस किस तरीके से ये जीन हो, जीन का म्यूटेन हो सकता है। जैसे एक्स किरणें हुए, एक्स एक्सरेज वगैरह ज़्यादा करने से, अल्ट्रावायलेट रेज से, मस्टर्ड गैस से, ये सब क्या हुआ कि उनका जीन अलग बदल गया। नए जीन पूल एवं एलील की रचना में, संरचना में म्यूटेशन सहायक होता है और किसी किसी जीव की उपस्थिति कुल जीनों की संख्या को ही जीन पूल्स कहा जाता है, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि जीन म्यूटेशन किसको कहा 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 जाता है कि mutation is the change in a DNA sequence. DNA sequence में चेंज होता है और mutations are result from DNA copying mistakes made during cell division. Cell division के दौरान डीएनए क्या करता है कि मिस्टेक्स करता है। एक्सपोजर टू आयोनाइजिंग रेडिएशन, जैसा कि पराबैंगनी किरणें कहा गया, अल्ट्रावायलेट रेज वगैरह कहा गया। Exposure to a chemicals called म्यूटाजेंस, इनके कारण भी जो केमिकल्स जो म्यूटाजेंस के रूप में ये एक्सपोजर हो जाते हैं, ठीक है। तो जीन म्यूटेशन का मतलब होता है कि mutation is a change in a DNA sequence. DNA sequence में चेंज को ही म्यूटेशन कहा जाता है। Mutations can result from DNA copying mistakes made during cell division, exposure to ionizing radiations या एक्सपोजर टू केमिकल्स, जिसको एक्सपोजर टू केमिकल्स केमिकल्स कारण उसको म्यूटाजेंस भी कहा जाता है। उसके बाद आता है रिकॉम्पोजिशन, रिकॉम्बिनेशन, सॉरी रिकॉम्बिनेशन किसको कहा जाता है? Recombination in genetics primary primary mechanism through which variation is introduced into populations. Recombination in genetics, genetics में जो रिकॉम्बिनेशन होता है प्राइमरी मैकेनिज्म के थ्रू विच, तो रिकॉम्बिनेशन का मतलब हुआ कि रिकॉम्बिनेशन इन जेनेटिक्स में उनके पेरेंटल या फिर मैटरनल जो होता है वो जीन्स आर रीग्रुप्ड हो जाते हैं in the formation of genetics. Genetics के रूप में जो क्रॉस क्रॉसिंग के दौरान क्या होता है कि बहुत कुछ बदल जाता है, रिकॉम्बाइंड हो जाता है, तो उसी को ही रिकॉम्बिनेशन कहा जा सकता है, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में भी समझ लेते हैं। तो मियोसिस के दौरान, मियोसिस के द्वारा या फिर गैमिट या जो युग्मक के निर्माण के समय समजात गुणसूत्रों के बीच क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर के दौरान जीनों का आदान प्रदान होता है। तो आदान प्रदान के कारण क्या होता है कि फर्टिलाइजेंस फर्टिलाइजेशन में जो युग्मक होते हैं वो संजोग करते हैं और उनके जीन पुनः संगठित होते हैं, इसी को ही पुनर्गठन या रिकॉम्बिनेशन कहा जाता है। इसके फलस्वरूप जो नए लक्षण उत्पन्न होते हैं जिसको क्रम विकास का एक प्रमुख कारक होता है। यानी कि जो जैसे आपको एक एग्जांपल से मैं समझा रही हूँ, जैसे एक लड़की है एक लड़का है मान लीजिए, या फिर एक कोई भी एनिमल्स, कुछ भी आप कुछ भी प्रजाति ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। तो जैसे कि हम लोग ब्लैक हो और वाइट हो, तो दोनों का जब क्रॉसिंग होता है तो जो नए जीन जो निकलते हैं तो उसी को ही हम लोग रिकॉम्बिनेशन कहा जाता है। यानी कि कुछ तो काले हो जाएंगे, कुछ उसमें से क्या हो जाएंगे, गोरे हो जाएंगे, यानी वाइट हो जाएंगे। तो इसमें क्या हुआ कि रिकॉम्बाइन हो गया, उनके जीन में दोनों तरह के गुण का, गुणों का आदान प्रदान हुआ और दोनों तरह के गुण आ गए, ठीक है। उसके बाद आता है जीन माइग्रेशन किसको कहा जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि किसी भी जीवधारी की विशेष प्रजाति में कुछ जीनों का लोप हो जाता है, ठीक है, कुछ जीन उनके क्या हो जाते हैं कि लोप हो जाते हैं, किसी भी कारण से हो सकते हैं। तो जीन पूल का गठन होता है। नए जीन जो पूल होते हैं, स्थानांतरित जीन पूल वाले प्रजाति जब स्थानीय प्रजाति से मिलकर संतति उत्पन्न करते हैं तो नई लक्षण वाली प्रजातियां उत्पन्न होती हैं। जैसे कि अलग-अलग तरीके से हम लोग जैसे हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं तो एक नया नया चीज़ उत्पन्न होता है। पहले क्या होता था कि हम लोग जैसे अभी आपने सुना होगा ना, बहुत सारे वो बहुत सारे हाइब्रिड के द्वारा हम लोग अलग अलग तरह से सब्जियां भी उगा रहे हैं। तो ये क्या हुआ कि नए नए जो पुराने जो जीन था वो धीरे धीरे लोप हो जाता है, उसकी जगह पर नए नए जीन आने लगते हैं, जिसको जीन माइ जीन माइग्रेशन कहा जाता है, ठीक है। नई प्रजातियाँ भी उत्पन्न होती जा रही हैं, तो हम लोग इसको इस तरह से करा करा के हम लोग उस चीज़ को भी एक तरह से सुरक्षित करते जा रहे हैं। और दूसरा क्या है कि हम लोग नए नए चीज़ों को वो नई नई चीज़ों को भी हम लोग इन्वेंट करते जा रहे हैं, इसको जीन माइग्रेशन कहा जाता है, जिससे कि एक नई प्रजाति का विकास होता है, ठीक है। जेनेटिक ड्रिफ्ट किसको कहा जाता है? कभी कभी क्या होता है कि संजोगवश जीनों की जो फ्रीक्वेंसी में परिवर्तन अथवा त्रुटि उत्पन्न हो जाती है, गलतियां हो जाती हैं, जैसे कि जीनिक हटाव या खिसकन जेनेटिक ड्रिफ्ट कहा जाता है। जैसे कुछ एलील या जीन क्या होते हैं, लुप्त हो जाते हैं या फिर उनका स्थानीकरण हो जाता है। अत्यधिक संतति उत्पन्न करने या प्राकृतिक आपदा के कारण स्थिर समुदाय में या उस समुदाय की कुछ जनसंख्या की मृत्यु हो जाने पर होता है। तो जीनिक खिसकन जो कोई एक समुदाय ही है, वो क्या हुआ कि एक पूरी तरह से लोप हो गया। क्यों लोप हो गया? प्राकृतिक आपदा के कारण हुआ या फिर बहुत ज़्यादा उसमें संतान उत्पन्न करती है, तो हर हर तरह के अलग अलग उत्पन्न करने के कारण उनमें क्या होता है, कुछ जीन जो होता है ना वो फ्रीक्वेंसी के बाद परिवर्तन आने लगता है, उसी को ही जेनेटिक ड्रिफ्ट कहा जाता है। उसके बाद आता है आपके पास नेचुरल सिलेक्शन किसको कहा जाता है। नेचुरल सिलेक्शन हम लोग सभी जानते हैं कि जो भी इस पृथ्वी पर सर्वाइव कर पाएगा, जिसको नेचर सर्वाइव करने देगी या कोई भी हो, कोई भी तरह का स्पेसीज, कोई भी तरह का प्राणी हो, तो वो क्या करेगा, नेचुरल सिलेक्शन के कारण ही उस पृथ्वी पर रह पाएंगे। पहले क्या था कि हम लोग जानते हैं कि डायनासोर वगैरह एज था उस समय, तो उस समय वो डायनासोर इस प्रकृति ने उनको नेचुरल सिलेक्शन नहीं किया, जिसके कारण वो धीरे धीरे लोप हो गए, वो एकदम हठात से लोप हो गए। ऐसे बहुत सारे ऐसे प्राणी थे जिनके बारे में हम लोग जानते हैं, धीरे धीरे उनका क्या होते जा रहा है कि वो नेचुरल सिलेक्शन में छटाते जा रहे हैं, छटते जा रहे हैं। क्यों छटते जा रहे हैं? वो इस इन्वायरमेंट के अनुकूल नहीं जी पाते हैं और वो उन उन जीनों का अत्यधिक संतति उत्पन्न करने या वंश पर अपना कायम में समर्थ होते हैं और प्रकृति इनका चुनाव कर लेती है और इसके विपरीत लक्षण वाले जीव जीवों का धीरे धीरे विनाश होने लगता है, ठीक है। तो पहले ऐसे बहुत सारे कीड़े मकोड़े थे, धीरे धीरे इन कीड़े मकोड़ों का विनाश मतलब ख़त्म होते गया नेचर के वजह से। नेचर उनको अपनी जैसे प्राकृतिक अपना धीरे धीरे सिलेक्शन करती हैं, ठीक है। हम लोग इस जैसे अभी हम लोग कोरोना वायरस में, कोरोना वायरस में क्या हो रहा है कि इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सर्वाइव नहीं कर पा रहे, जो सर्वाइव कर कर जा रहे हैं वो आगे चल के अलग हो जा रहा है, तो वो नेचुरल सिलेक्शन कहा जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमने इतना कुछ किया अभी तक, इतना हमने पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से, ठीक है, जीवन जीव विज्ञान और जीवन जीवन के प्रकार और विधियों का विविधता का अध्ययन करेंगे और उसके आगे के टॉपिक भी हम लोग इसमें कवर करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है, बहुत हम लोग समझे। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। मुझे आशा है कि आप लोग फुल वीडियोस देखिए ताकि आपको अच्छे से लाभ हो और समझ सके, ठीक है। कुछ भी प्रॉब्लम होने से इस टॉपिक से रिलेटेड आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो कीप वॉचिंग और स्टडी करते रहिए हमारा और अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye.